अगर आप भी रोज़ रोज़ वही नाश्ता खा कर के बोर हो गए हैं तो आज बनाएँगे एक कप पोहे से एकदम हेल्दी और टेस्टी नाश्ता। सिर्फ एक बूंद तेल का इस्तेमाल करेंगे हम और मज़ेदार सी ये रेसिपी बना करके तैयार करेंगे। तो चलिए देखते हैं इसके लिए हमें क्या चाहिए होगा। तो इसके लिए एक कप पोहा लेंगे। इसे अच्छे से हमें वॉश कर लेना है क्योंकि पोहे में इम्प्योरिटीज़ रहती है। अच्छे से वॉश करने के बाद इसे पाँच मिनट सोक करने के लिए रखेंगे। और इधर एक हमने फ्राइंग पैन लिया है और उसमें हम डाल देंगे वन टीस्पून के करीब तेल। और इसके बाद यहाँ पे मैंने सात से आठ लहसुन की कलियाँ ऐड कर दी हैं। और यहाँ पे ऐड करेंगे एक चम्मच चना दाल, आधा चम्मच जीरा और एक ही चम्मच उड़द दाल। अच्छे से इसे मिला लेंगे, तब तक पका लेंगे जब तक कि चना दाल और उड़द दाल अच्छे से पक नहीं जाते। और इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई कप मूंगफली। तो ये कच्ची मूंगफली है, इसे हम ऐड कर देंगे। इसके बाद इसमें मैंने तीन से चार सूखी लाल मिर्च ऐड कर दी है, इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। मूंगफली भुनने तक हमें इसे पका लेना है लो फ्लेम पे। और ये लीजिए बढ़िया से भुन चुकी हैं। चलिए इसे ठंडा होने देते हैं और ठंडा होने के बाद इसे हम पीस लेंगे मिक्सर ग्राइंडर में डाल करके, थोड़ा सा पानी ऐड करके। और इसके बाद इसमें ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार नमक और बढ़िया से हम इसे पीस लेंगे। तो ये लीजिए मैंने इसे पीस लिया है। तो इसकी थिकनेस आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैं इसे थोड़ा थिक ही रखूँगी। और इसे तड़का देने के लिए एक तड़के पैन में आधा चम्मच तेल गरम करेंगे, उसमें डालेंगे जीरा, सरसों, करी पत्ता और लाल मिर्च। बढ़िया सा तड़का लगा देंगे और ये हमारी चटनी बन करके तैयार है। इसे रखेंगे अब साइड में। और यहाँ पे मैंने ले लिया है पोहा और पोहा बढ़िया से फूल चुका है। इसे हम ट्रांसफ़र करेंगे मिक्सर ग्राइंडर में। और यहाँ पे आधा कप के करीब हम लेंगे सूजी और सूजी के बाद आधा ही कप यहाँ पे हम दही ले लेंगे। और इसी कप में एक से दो टेबल स्पून के करीब पानी ऐड करके हम इसमें ऐड कर देंगे और बस इतना ही से हमें पीस लेना है। तो आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी एकदम थिक होनी चाहिए। बढ़िया से आप पीस लीजिए, ज़रूरत लगे तो इसमें एक से दो टेबल स्पून और पानी ऐड कर सकते हैं। और ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी इस तरीके से थिक होनी चाहिए। अगर इन केस ये बैटर पतला हो गया है तो आप इसमें थोड़ी सी सूजी मिला सकते हैं। और यहाँ पे स्वाद के अनुसार हम नमक ऐड कर देंगे। और ये लिया है मैंने बेकिंग पाउडर, तो ये एक छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर मैंने इसमें ऐड कर दिया है। इसकी जगह पे आप इनो भी ऐड कर सकते हैं या फिर आधा चम्मच आप ऐड कर दीजिए इसमें बेकिंग सोडा। साथ ही साथ कुछ सब्जियाँ ऐड करेंगे। धनिया पत्ता थोड़ा सा ऐड किया है, एक बारीक काट करके प्याज ऐड करेंगे, थोड़ी सी मिर्ची और यहाँ पे दो से तीन करी पत्ते को मैंने बारीक काट करके ऐड कर दिया है। बस इसमें और कोई मसाले नहीं ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। और ये बैटर हमारा बढ़िया से तैयार हो गया है। अब इधर एक तवा लेंगे और तवे को अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। एकदम एक बूंद ऑयल के करीब इसमें ऐड कर देंगे और इसके बाद इसे ग्रीस करने के बाद हम इसे इस तरीके से बड़ी के रूप में बना लेंगे। ये देखिए हाथों में थोड़ा सा पानी लगा लेंगे ताकि ये बड़ी जो है अच्छे से शेप में आ जाए और चिपके ना। और इसे ढक करके लो फ्लेम पे हमें इसे चार से पाँच मिनट के लिए पका लेना है। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है क्योंकि बड़ियाँ जो है वो छोटी-छोटी हैं। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से मैं इसे हाथ से ही पलट लूँगी। अगर आपको थोड़ी दिक्कत हो रही है तो आप इसे चम्मच से भी पलट सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से दूसरे साइड भी दो से तीन मिनट हम पका लेंगे और ये हमारी देखिए बढ़िया सी बड़ी बन करके तैयार है। ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं, बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। तो इसी तरीके से हम बना लेंगे सारे। आप देख सकते हैं ये कितने सॉफ्ट बन करके तैयार हुए हैं। तो ये देखिए इतने बैटर में मैंने इतने सारे बड़ियों को बना करके रेडी कर लिया है। बहुत ही सॉफ्ट है, बहुत ही जालीदार स्पॉन्जी है। मैं आपको एक इसका टेक्सचर दिखाती हूँ, एकदम सॉफ्ट है। तो इसी तरीके से हम सारे बना लिए हैं। अब इसके बाद इसे लगाते हैं बढ़िया सा तड़का। तो ये तड़का ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे इसी तरीके से खा सकते हैं, लेकिन इसे और भी फ्लेवरफुल बनाने के लिए हम इसे तड़का देंगे। तो आधा चम्मच तेल गरम करेंगे, इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच सरसों, थोड़ा सा करी पत्ता और थोड़ा ही सा यहाँ पे मैंने बारीक काट करके हरी मिर्ची ऐड कर दी है इस तरीके से स्प्लिट में और इसे भी अच्छे से सौते कर लेंगे। और जो हमने बढ़िया बना करके रखी हैं पोहे की, इसे हम इसमें ऐड कर देंगे और थोड़ा सा इसे सौते कर लेंगे। हाई फ्लेम पे हमें इसे सौते कर लेना है। आप यहाँ पे वेरिएशन कर सकते हैं, आप चाहे तो इसे सॉस के साथ बना सकते हैं, पिज़्ज़ा सॉस के साथ बना सकते हैं, जैसा आपको इसका इसका टेस्ट पसंद आए आप उस हिसाब से इसे बना सकते हैं। अब यहाँ पे थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड कर देंगे फ्लेवर के लिए और ये मज़ेदार सी हमारी पोहे की बाइट्स बन करके तैयार है। तो देखा आपने, एक कप पोहे से हमने कितनी मज़ेदार सी हेल्दी सी ये breakfast बना करके तैयार कर दी। आप यकीन मानिए, आप जब इस रेसिपी को बनाएंगे और किसी को परोसेंगे तो कोई यकीन ही नहीं कर पाएगा कि इसे आपने पोहे से बनाया है। तो I hope आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है, मेरी मेहनत पसंद आती है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं इसी तरह की एक और सिंपल और आसान रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिए। Till then take care and.
And bye.